देखिए Coulomb's law of magnetic forces, magnetic forces के बारे में कूलाम का नियम क्या कहता है? वही कहता है जो इलेक्ट्रिक फोर्स के बारे में कहता है। कूलाम साहब ने क्या कहा था इलेक्ट्रिक फोर्स के लिए कि अगर दो चार्जेस कुछ डिस्टेंस पे रखे जाएं then we, then they will experience a force, that force may be force of attraction और repulsion given by proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance. तो यहां पर magnetic force में वो चार्ज क्या होगा, वो चार्ज को रिप्रेजेंट किया गया पोल स्ट्रेंथ से। क्या किया गया? Pole strength. भाई पोल की एक पोलरिटी जैसे होती है, नॉर्थ पोल हुआ तो नॉर्थ पोल में आपने एक, अ, इतना बड़ा magnet लिया है, इतना बड़ा लोहे का डब्बा था, बोले हम उठा लेंगे, ऐसे magnet छुआ दिया, ऐसे उठाया तो डब्बा उठ जाएगा? नहीं उठ जाएगा।
पोल स्ट्रेंथ मतलब कोई इंटेंसिटी टाइप।
इंटेंसिटी समझ लीजिएगा, उसकी इंटेंसिटी, उसकी ताकत, पोल स्ट्रेंथ, ठीक है। तो उन्होंने कहा मान लिया कि पोल स्ट्रेंथ उसकी है, देखिए तो कूलाम साहब ने कहा कि मान लिया कि ये दो पोल हैं, किसके? Magnet के, और वो magnet है पूरा, तो पोल अलग-अलग होंगे ना, पोल की स्ट्रेंथ जो भी होती हो। तो इन्होंने कहा मान लिया इसकी पोल स्ट्रेंथ है क्यू एम वन, केवल इसका इंडिकेशन है, ठीक है, और इसकी पोल स्ट्रेंथ है क्यू एम टू। चूंकि कूलाम साहब ने कहा था तो कूलाम साहब कुछ क्यू के फॉर्म में ही लेंगे। भाई जैसे लेडीज संगीत में चाहे गाना आप अताउल्ला का बजाओ और चाहे मुकेश का, ढोलक तो वैसे ही बाजी, तन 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 ऐसे बाजी ना। तो कूलाम साहब चाहे magnet की बात करें वो चार्ज टाइप का ही कुछ लिखेंगे, और इनके बीच की डिस्टेंस है आर। तो उन्होंने कहा कि if these are the pole strength, एक मान लिया नॉर्थ पोल है, दूसरा नॉर्थ पोल है, हो सकता है एक नॉर्थ पोल है दूसरा साउथ पोल है, दो magnet है, एक का नॉर्थ पोल दूसरे का नॉर्थ पोल, एक का नॉर्थ पोल दूसरे का साउथ पोल, एक magnet भी हो सकता है लेकिन एक magnet में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़े लगेगा, ठीक है। तो उन्होंने कहा they will experience the force, that force is proportional to the product of the pole strength and inversely proportional to the square of the distance between these two. तो जब F is equal to निकालेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा ना, तो चूंकि magnetic के लिए कांस्टेंट क्या होता है, mu naught upon four pi, तो mu naught upon four pi into Q M one into Q M two upon R square. तो this is the Coulomb's law in magnetic force of magnetic force. ये magnetic force के लिए कूलाम साहब ने लॉ दिया था, ठीक है। Where mu naught upon four pi की वैल्यू क्या होती है, फोर पाई की वैल्यू क्या होती है, ten to power minus seven. Unit अपने आप निकालिएगा, यूनिट निकालना आपको आता है, नोट करिए इसको। Magnetic dipole moment, magnetic dipole moment, Magnetic dipole moment. देखो मैग्नेट में एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। एक मैग्नेट लोगे तो उसके नॉर्थ और साउथ की इंटेंसिटी कैसी होगी? सेम होगी। अब आप कहेंगे जानबूझ के ऐसा बनाएंगे, एक में मोटा एक ऐसा नहीं हो सकता ना। एटम तो एक, एक ही तरीके से मूव करेंगे ना, तो एक नॉर्थ पोल होगा, एक साउथ पोल होगा। तो आप जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या होता है कि पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक लाइंस निकलती हैं, है ना, और वैसे ही नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक लाइंस निकलती हैं। तो नॉर्थ पोल बिहेव करेगा एज अ पॉजिटिव चार्ज और साउथ पोल बिहेव करेगा एज अ नेगेटिव चार्ज। ठीक है, चार्ज की स्ट्रेंथ चार्ज होती है, क्यों? इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ डिपेंड करती है चार्ज पर, और यहाँ पर पोल स्ट्रेंथ पर डिपेंड करती है। तो उन्होंने कहा कि अगर दो पोल बहुत शॉर्ट डिस्टेंस पर रख दिए जाएं, अब मजबूरी यहाँ रख न दिए जाएं, यहाँ रखे ही होते हैं। भाई जैसे इलेक्ट्रिक डाइपोल में आपने क्या कहा कि if two charges are kept at very short distance, तो वहां पर डिपेंड करता है कि आप चार्ज रखो या ना रखो। लेकिन आप यहाँ मैग्नेट रखोगे तो ऑलरेडी ये दोनों पोल यहाँ पर होंगे, लेकिन वेरी शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब इसकी जो मैग्नेटिक जो वो है, मतलब ये जो मैग्नेटिक लेंथ वो हम क्या लेंगे, वेरी स्मॉल लेंगे। तो उन्होंने कहा अगर दो पोल बहुत नज़दीक रख दिए जाएं और इनके बीच की दूरी अगर क्या हो, टू एल हो, ठीक है, एक नॉर्थ पोल होगा एक साउथ पोल होगा, तो इसका जो मैग्नेटिक जो एक सिस्टम बनेगा इसको magnetic dipole कहते हैं, because it is having two pole, इसके अंदर दो पोल होते हैं। और अगर हम कहें magnetic dipole moment, dipole moment, ठीक है, इलेक्ट्रिक dipole moment का इंडिकेशन क्या होता है, पी, तो magnetic dipole moment का स्मॉल एम एनसीईआरटी में यूज किया गया है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं। कुछ बुक्स में कैपिटल एम यूज किया गया है, तो इसलिए उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, नाम उसका वो है। तो इस वहां फार्मूला क्या होता था, कोई एक चार्ज और उनके, क्या बता रहे हो, उसमें फार्मूला इलेक्ट्रिक dipole moment का फार्मूला क्या था, कोई एक चार्ज और दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस। तो यहाँ पर चार्ज बोले तो पोल स्ट्रेंथ और मल्टीप्लाइड बाई दोनों के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। ये वेक्टर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि यहाँ पर ये जो लेंथ है ना, ये लिया जाता है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, लेंथ को हम लेते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। अच्छा, इसकी डायरेक्शन क्या होती है, इलेक्ट्रिक dipole moment की डायरेक्शन क्या होती है, इलेक्ट्रिक नेगेटिव टू पॉजिटिव। तो यहां पर नेगेटिव तरह कौन बिहेव कर रहा है, साउथ पोल, तो इसकी साउथ टू नॉर्थ होती है, साउथ टू नॉर्थ, ये याद रखिएगा, ठीक, नोट करिए इसको।
तो इसको याद करने का तरीका है, पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकलता है और नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक लाइंस बाहर निकलती हैं। तो पॉजिटिव चार्ज बोले तो नॉर्थ पोल, नेगेटिव चार्ज बोले तो साउथ पोल, ठीक है। और जो इलेक्ट्रिक dipole moment की डायरेक्शन होती है वो नेगेटिव टू पॉजिटिव होती है, तो magnetic dipole moment की पॉजिटिव साउथ टू नॉर्थ होती है। देखिए इलेक्ट्रिक dipole moment की नेगेटिव टू पॉजिटिव ये फिजिक्स वालों ने लिया है, इसका कोई ऑथेंटिक रूल नहीं है। केमिस्ट्री में पॉजिटिव टू नेगेटिव लिखा जाता है, ठीक है भाई, केमिस्ट्री उल्टा उसका लिखती है, तो वो आप याद रखिएगा, यहाँ पर फिजिक्स के लिए ये इस्तेमाल किया गया है। यूनिट इसकी क्या होगी, यूनिट ऑफ एम, तो यूनिट ऑफ एम पहले से आप निकाल चुके हैं। क्या आपने यूनिट निकाली है? एम्पियर मीटर स्क्वायर, आपने उसकी यूनिट क्या निकाली? एम्पियर मीटर स्क्वायर निकाली है ना, एन आई ए, पहले पढ़ते आ रहे हैं ना एन आई ए। तो एक तरीके से आप एक चीज़ क्यू एम इंटू जो टू एल लिखे हो ना, यानी ये क्यू एम की वैल्यू क्या हो गई, इसकी यूनिट एल की हो गई मीटर, तो इसकी एम्पियर मीटर, तो एक तरीके से क्यू एम की यूनिट क्या होगी, एम्पियर मीटर। याद हो गया।